हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ग्रुप डी के एग्जाम जो चल रहे हैं और 18 अगस्त का फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम खत्म हो चुका है, उसके मैक्सिमम रियल प्रश्न भी आ चुके हैं। तो इस वीडियो में हम सारे प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं विद आंसर के साथ। तो जैसा कि आज की फर्स्ट शिफ्ट के अंदर आया था, आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो दयाराम सरस्वती ने जो है इसकी स्थापना की थी। और दूसरा क्वेश्चन है, कतर 2022 में आयोजित 19वीं एशियाई बर्फीली तूफानी चैंपियनशिप में पंकज अडानी ने किसको हराया? तो ध्रुव शितवाला को हराया है। सोडियम कार्बोनेट का सूत्र क्या होता है? यह आया था जो NaHCO3 होता है। पोंगल त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये तमिलनाडु में मनाया जाता है आपका पोंगल त्यौहार। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित किया गया? तो ये 1856 में पारित किया गया था। भारत का दक्षिण बंदरगाह कौन सा है? तो दक्षिण बंदरगाह जो है तूतीकोरिन है। ये सारे बंदरगाह आपको याद होने चाहिए। वहीं नेक्स्ट सवाल की बात करते हैं तो जाइलम उत्तक का कार्य है ट्रांस ट्रांसपोर्टेशन ऑफ वाटर, यानी कि ये पानी का संवहन करता है पौधे के अंदर। भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्यों का वर्णन है? यानी कि ये अनुच्छेद से बार बार सवाल आ रहा है, ये किस भाग से भी सवाल आएंगे, तो आप अनुच्छेद और भाग दोनों को कंप्लीट कर लीजिएगा। तो fifteen fifty one point fifty one A में आपका जो है आर्टिकल मौलिक कर्तव्य से संबंधित है। वहीं अगर बात करता हूं मैं इस्लाम की स्थापना किसने की? इस्लाम की स्थापना जो किसने की है? पोरीपोट मोहम्मद ने, पोरीपोट मोहम्मद ने। लोसार त्यौहार किसमें उत्सव मनाया जाता है? तो ये लद्दाख में मनाया जाता है। वहीं अगर बात करते हैं भारत विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया? तो भारत विकास कार्यक्रम जो था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को शुरू किया गया था। कल भी उन्नीस सौ बावन से एक सवाल आया था और आज भी उन्नीस सौ बावन से एक सवाल आया है। ब्लीचिंग पाउडर बनाने की प्रक्रिया क्या है? ब्लीचिंग पाउडर बनाने की प्रक्रिया उसके अंदर जो दिया होगा, लेकिन ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला आप देख लीजिए, C A bracket C L O two होता है। मीथेन का सूत्र बताइए। मीथेन का सी एच फोर। पौधा ऑक्सीजन कब देता है? ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस। प्रकाश संश्लेषण जो होता है उसके समय में पौधा जो है ऑक्सीजन देता है, यानी कि दिन के समय में। अवतल अवतल लेंस में किस प्रकार का प्रतिबिंब दिखाई देता है? तो अवतल लेंस के अंदर आभासी और छोटा प्रतिबिंब जो है दिखाई देता है।
वनीकरण में भारत की रैंकिंग क्या है? वनीकरण मतलब है एफोरेस्टेशन में भारत की रैंकिंग है थर्ड। अगर बात करते हैं न्यूमेरिकल आया था ओम के लो पर, कल ओम का लो पूछा गया था और आज ओम के लो से न्यूमेरिकल आया है एक। वहीं अगर बात करते हैं 2019 से 2021 तक कितने वन क्षेत्र में बढ़ोतरी हुई है, तो ये आपका जो वन क्षेत्र का पार्ट है ये उसके अंदर से आया है, तो पॉइंट टू एट परसेंट जो है इंक्रीजमेंट हुआ है। सर टॉमस रो किसके कार्य में भारत आया, किसके कार्यालय में भारत आया था? तो ये जहांगीर के कार्यालय में आया था भारत। अगर मैथ के क्वेश्चनों की बात करते हैं तो मैथ के सवाल कुछ इस तरीके से थे कि एक व्यक्ति ने कुछ पेंसिल रुपए की दर से और उन्हें तीन रुपए प्रति रुपए की दर से बेचा तो उसका लाभ प्रतिशत कितना हुआ? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो लाभ प्रतिशत हो जाएगा उसका छियासठ छियासठ से ही दो बटे तीन प्रतिशत। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, कहाँ के जंगल साइलेंट वैली में साइलेंट वैली के नाम से जाने जाते हैं? साइलेंट वैली जो है केरल के जंगल हैं, वहाँ के जंगल जो है साइलेंट वैली के नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट सवाल है, भारत का प्रथम परमाणु बिजली घर कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो ये तारापुर जो है महाराष्ट्र के अंदर सबसे पहला भारत का बिजली परमाणु है। नेक्स्ट सवाल है, मैथ का सवाल है, इसके अंदर क्या एक राशि दो वर्ष का मिश्रधन और यदि उसे पाँच वर्ष के लिए और छोड़ साठ पाँच वर्ष के लिए छोड़ दिया जाए तो उसे थोड़ी सॉरी टाइपिंग एरर हुए, छोड़ दिया जाए तो उसे मिश्रधन एक हज़ार बीस अर्जित होता है, तो मूलधन ज्ञात कीजिए। ये कुछ इस तरीके का सवाल था। स्टेपीज स्टेपीज कलाकार कहाँ काम करते हैं? तो ये सर्कस में काम करते हैं स्टेपीज कलाकार। वहीं मैथ की अगर दूसरी सवाल की तरफ बात करते हैं तो एक बंदरगाह एक चिकने खंभे पर, एक बंदर एक चिकने खंभे पर एक मिनट में दस मीटर चढ़ता है, लेकिन दूसरे मिनट चार मीटर नीचे फिसल जाता है। यदि खंभे की ऊंचाई तीस मीटर है तो चोटी पर पहुंचने के लिए बंदर को कितना समय लगेगा? ये एक प्रकार का सवाल है।
नेक्स्ट देखिए, मैथ के सवाल काफ़ी इजी हैं। नेक्स्ट सवाल है मैथ का, एक वस्तु की कीमत पिछहत्तर रुपये है, कीमत को पहले बीस प्रतिशत बढ़ाया जाता है और बाद में बीस प्रतिशत कम किया जाता है, तो इसको पूरे मूल्य में वस्तु का वर्तमान मूल्य बताना है। तो आपको पता ही होगा जब दोनों लाभ और हानि बराबर होती है तो उसको इस तरीके से रख के इसको ऐसे करके जो पिछहत्तर है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बहत्तर आपका आंसर आ जाएगा। कार्बोहाइड्रेट पाचन के अंतिम उत्पाद हैं ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, ग्लूकोज ओ गैलेक्टोज। तो ये आप टैली कीजिएगा कि आंसर इसका क्या हो सकता है कमेंट बॉक्स में। एक स्वास्थ्य वयस्क व्यक्ति में डैश डैश मिलीलीटर हीमोग्लोबिन रक्त होना चाहिए, तेरह से पंद्रह। मैथ के सवाल की अगर बात करते हैं तो पांच व्यक्ति ए बी सी डी एक पंक्ति, सॉरी सॉरी ये रीजनिंग का है। पांच व्यक्ति एक पंक्ति में आपकी ओर मुख करके बैठे हैं। आपकी ओर का मतलब है दक्षिण, दक्षिण दिशा की ओर, और सी के बाएं डी बैठा है, तो ये सीटिंग अरेंजमेंट का सवाल है। आप इसको बना के देख सकते हैं, आप बना पा रहे हैं या नहीं। नेक्स्ट जो सवाल है, भिक्षु ने एडम को बताया कि घंटी 45 मिनट के नियमित अंतराल पर बज रही है। आखिर आखिर घंटी आखिरी घंटी पाँच मिनट पहले बजी थी, अगली घंटी पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर बजती है। भिक्षुक ने किस समय एडम को जानकारी दी? ये आपका जो है ये सेंस बेस्ड सवाल है, इसको आप सोच के कर सकते हैं, इसके अंदर कोई कैलकुलेशन और कोई मैथ वैथ की जरूरत नहीं है। अनुच्छेद 370 भारत के किस राज्य में लागू था जो अब नहीं है? ये जम्मू कश्मीर में था, आपने बहुत पढ़ा भी होगा कि जम्मू कश्मीर से 370 हटा दिया गया है, तो ये बहुत ही इजी सवाल था। कंचनजंगा पर्वत शिखर कहाँ स्थित है? तो ये सिक्किम में स्थित है। उत्तर पूर्व सीमांत रेलवे में सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो ये आपको रेलवे स्टेशन सारे याद होने चाहिए। बाकी ये रेयर केस है कि ये आपका पढ़ा हुआ आ जाए, बाकी कुछ भी पूछ सकते हैं, फिर भी आप एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। तो मालीगांव जो है सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। कौन सी नदी महाराष्ट्र से नासिक से निकलती है? तो गोदावरी नदी जो है महाराष्ट्र के नासिक से निकलती है।
संयुक्त राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। वेरी इजी जो है सवाल ये है, कई बार आ भी चुका है एग्जाम्स के अंदर। गोल्डन गर्ल का खिताब किसे दिया गया है? तो पीटी उषा को दिया गया है। और ड्रीम गर्ल जो है वो आपको पता ही है कि हेमा मालिनी को दिया गया है। भारत रत्न पुरस्कार सबसे पहले किसने पाया था? तो सीवी रमन, जो हमारे परमाणु संयंत्र के अध्यक्ष भी रहे हैं, सीवी रमन को मिला था। सौरभ वर्मा किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से सौरभ वर्मा जो है संबंधित है। सुप्रीम कोर्ट में जज बनी जज अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो बहुत ही इजी सवाल है, राष्ट्रपति को अपना जो है त्यागपत्र देता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत किस राज्य में सबसे ज़्यादा जंगल है? तो मध्य प्रदेश में ही सबसे ज़्यादा जंगल है क्षेत्रफल की दृष्टि से। ये मैक्सिमम रियल प्रश्न मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपको सीटिंग अरेंजमेंट में या कहीं दिक्कत है तो आपके इस वीडियो में एक दो सवाल है सीटिंग अरेंजमेंट के, आप उसको बना के देख सकते हैं। बाकी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप इन सभी सवालों में से कितने सवालों को ठीक कर सकते थे और कितने सवाल आपके आ, कितने आपके मार्क्स जो है आ सकते थे अगर ऐसा पेपर आता था जीके के और रीजनिंग के अंदर। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।